नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोग का हमारे इस YouTube channel Suhana tech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दोस्तों, आप अपना मोबाइल दोस्तों दिन भर में दो से तीन बार तो चार्ज जरूर करते होंगे, लेकिन दोस्तों आपका मोबाइल काफ़ी स्लो चार्ज होता है, काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है आपका मोबाइल चार्ज होने में। जो कि इस वीडियो में दोस्तों हम आपको दो ऐसी सेटिंग बता देंगे मोबाइल में, जो दोस्तों आप अपने मोबाइल में इस सेटिंग को ऑन करके अपने मोबाइल की charging स्पीड को काफ़ी आप तेज कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग होने वाली है, काफ़ी मज़ेदार सेटिंग होने वाली है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहेगा। इस वीडियो में आपको हम पूरी कंप्लीट जानकारी बताने वाले हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो का लाइक करिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पहली बार आ रहे हो सब्सक्राइब जो करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आप अपने मोबाइल के अबाउट सेक्शन में जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको दोस्तों बिल्ड नंबर पर आपको सात बार क्लिक कर देना है। सात बार दोस्तों जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल में डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। जी हाँ, जो कि दोस्तों आपके यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एडिशनल सेटिंग पर जाके आपको दोस्तों स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डेवलपर ऑप्शन, जी हाँ, इस पर आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन कर, करके करते रहना है। दोस्तों आपको बता दूं कौन सी सेटिंग है। यहाँ पर आप तो दोस्तों देख सकते हैं force four X M S A A, इसको दोस्तों यहाँ से एनेबल करना है। एनेबल करने के बाद फिर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, इस पर आपको टाइप कर देना है। इस पर टाइप करने के बाद नो बैकग्राउंड प्रोसेस, इस पर आपको क्लिक कर देना है। बस दोस्तों आपको ये दो सेटिंग कर देना है। दो सेटिंग करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल की charging स्पीड काफ़ी हाई हो जाएगी। जी हाँ, अगर आप दिन भर में दो से तीन बार चार्ज करते हैं तो दोस्तों आप सिर्फ और सिर्फ एक ही बार चार्ज करके आसानी से अपने मोबाइल की बैटरी को चला सकते हैं। जी हाँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग थी, काफ़ी अच्छी सेटिंग थी। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आ गई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पहली बार आ रहे हो सब्सक्राइब जो करिए। चलिए मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।